अस्सलाम वालेकुम थाने नए पुराने में आप सभी का वेलकम वेलकम वेलकम. आज हम थाने क्रिस्पी एंड फिंगर इसे बनाने मेरे अब्बा था मैं।
जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी एग फिंगर और इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे पाँच से छः अदद अंडे। आपको जितने ज़्यादा लोग हों घर पे, उस हिसाब से आप अंडे की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, कम हो उस हिसाब से कम कर सकते हैं। और पाँच से छः अंडे चाहिए और इसके अंदर हमें चाहिए चॉप की हुई एक प्याज, सात से आठ हरे मिर्चें, थोड़ी सी हरी धनिया, एक टीस्पून नमक। जब तक कि हम अंडों को पैन में तोड़ लेते हैं। पाँच अंडे हमने इसके अंदर क्रैक कर लिए हैं। अब इसके अंदर हमको एक बारीक कटी हुई प्याज, चॉप की हुई प्याज डाल देना है, हरी मिर्च डाल देना है, चार से पाँच बारीक कटी हुई, थोड़ी सी हरी धनिया डाल देना है और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ले सकते हैं। हमने एक टीस्पून नमक लिया हुआ है। इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं और इसको मिला लेते हैं और इधर पैन में हम दो से तीन टीस्पून रिफाइंड ऑयल या कोई भी ऑयल डाल के इसको गर्म कर लेते हैं। देखिए हमने तीन टेबल स्पून इसके अंदर, दो से तीन टेबल स्पून इसके अंदर ऑयल डाला था। और आप पैन वो सा लें जिसके साइड में कगर हो, कि उससे क्या है कि ये एक रोटी के शेप में आ जाएगा, ब्रेड के शेप में आ जाएगा, क्योंकि आप इसकी फिंगर बना रहे हैं ना, तो इस वजह से इसको एक शेप में होना चाहिए। तो कोई भी पैन लें जिसके साइड में कगर हो। और पहले तेल को आप फुल फ्लेम पे गर्म कर लें, फिर उसके बाद में लो फ्लेम पे ले आएँ एकदम, क्योंकि अगर फुल फ्लेम पे रखेंगे तो ये सरफेस इसकी नीचे से जल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको डालकर लो फ्लेम पे और धीरे धीरे इसको होने देते हैं। और ये बनाने में निहायत ही आसान है और खाने में भी बहुत मज़ेदार है, तो इसलिए बने रहें, वीडियो स्किप ना करें, देखते हैं। ये देखिए आप धीरे धीरे जो है ऑमलेट हमारा हो रहा है। और आप साइड से जो इसके ऊपर अगर आपको लग रहा है कि कुछ लिक्विड लिक्विड सा है, कच्चा है, तो आप इसको साइड से पैन थोड़ा सा तिरछा कर दें और फिर वापस ये इसके नीचे चला जाएगा। मेन मकसद ये है कि इसको आप लो फ्लेम पे बनाएंगे ताकि ये नीचे से जले ना। और जाहिर सी बात है आप जब फिंगर बना रहे हैं तो अगर ये जल जाएगा तो इसका टेस्ट जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से बहुत आराम से इसको बनाएं और इंशाल्लाह ये बनने में बहुत ही अच्छा होगा। जब तक कि ये देखिए नीचे से ये देखिए आप नीचे से इसने कहीं से भी पकड़ा नहीं है, बहुत बढ़िया सा हो रहा है। तो बस इसको एक आध मिनट और ऐसे ही रखा रहने देंगे, फिर हम इसको टर्न कर लेंगे। देखिए हमारे आपके घर में कोई परफेक्ट शेफ़ तो होता नहीं है कि इसको पलटेगा वो और उससे वो अंडा जो है टूटेगा नहीं। तो उसके लिए आप आसान तरीका ये है कि एक साइड नीचे की इसकी हो गई है, ऊपर की साइड को आप एक कोई भी प्लेट में या प्लेन बर्तन में आप आराम से देखिए ऐसे पलट लीजिए। ये देखिए जैसे हमने पलट लिया है, देखिए पलट लीजिए। और पलटने के बाद में आप इसी को उठाकर और वापस इसी के ऊपर उल्टा करके डाल दीजिए। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, देखा आपने? अब इतना बड़ा अंडा कोई, ये शेफ़ का काम है ना कि वो पैन को जो है वो घुमा कर टर्न कर सकता है, लेकिन हर घर की, घर में कोई नहीं कर सकता है। बेहतर उसके लिए कि आप जो है इसको कोई पहले जब नीचे की साइड हो जाए तो किसी प्लेट में आप खाली करके फिर वापस इसके ऊपर टर्न कर दीजिए। देखिए हमारा अंडा जो है वो दोनों साइड से हो गया है। इसको हम बहुत आराम से, जैसे हमने आपको बताया था टर्न करने के लिए, वैसे ही हम इसको किसी प्लेट पे खाली कर लेते हैं। देखिए पूरे अंडे का ऑमलेट देखिए हमारा कितना ना टूटा है कहीं से ना कुछ भी है, वो आराम से खाली हो गया। अब इसको हम ठंडा होने देते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक कि हम एक बाउल में इसको क्रंची बनाने के लिए इसके अंदर हम तकरीबन 100 ग्राम मैदा ले लेते हैं। उसके अंदर दो टेबल स्पून हम कॉर्नफ्लावर डाल देते हैं। कॉर्नफ्लावर अगर आपके पास हो तो कॉर्नफ्लावर डाल दीजिए, ना हो तो आप चावल का आटा डाल दीजिए। कोई ज़रूरी नहीं कि कॉर्नफ्लावर नहीं तो आपका ये क्रिस्पी क्रंची नहीं बनेगा, फिंगर ऐसा नहीं बन जाएगा इजली। और इसको स्पाइसी करने के लिए आप इसके अंदर मोटी कुटी हुई हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च डाल दीजिए, क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च डाल दीजिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। नमक डालने के बाद में आप इसको मिला लीजिए। ये आपका ड्राई बैटर तैयार हो गया है, ठीक है ना। और चलिए जब तक ये ठंडा होता है, देखिए हमारा अंडा जो है पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तक कि हम इसके फिंगर काटेंगे उससे पहले हम एक पैन में तेल चढ़ा दिया है हमने और उसके अंदर तेल डाल दिया है और मीडियम लो फ्लेम कर दिया है तक कि तेल मेरा गर्म हो रहा है। तब तक कि चलिए फिंगर काटते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिंगर आप अपने हिसाब से पतली और मोटी काट सकते हैं, ठीक है। और लंबी कितनी है वो भी आप काट सकते हैं। देखिए ये हमारा अंडा जो है वो फिंगर शेप में कट गया है। साइडें हम दोनों कर लेंगे क्योंकि ये थोड़ी सी बड़ी ही अच्छी लगेंगी और बीच से इसको एक कट और लगा लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड, ये देखिए। और जब तक ये हमारा कट पिट गया, एक बाउल लेते हैं, इसके अंदर एक अंडे को हम और क्रैक करके डाल लेते हैं और डाल के देखिए हमने अंडे को जो है वो एक बाउल में फेंट लिया है। उसके बाद में आप एक पीस उठाइए, अंडे के अंदर डिप करिए। और अंडा अगर आपका कम हो, जब ये आधे से ज़्यादा आपके हो जाए, लगे कि कम हो रहा है बैटर, तो आप एक अंडा और, इसलिए हमने दो एक साथ नहीं किए कि बाद में ख़राब हो जाएगा। और इसको बहुत अच्छे से, बहुत नाजुक हाथों से आप मैदे में जो है करिएगा ताकि इसका जो है वो शेप टूटे ना, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है चिकन के तो पीस नहीं है ना कि थोड़ा से सख्त होएंगे, अंडा है तो उस हिसाब से देखिए आप कितने आराम से और मोहब्बत से। खाना ऐसी चीज़ है कि आप जित, उसको जितना मोहब्बत और जितने आराम से बनाएंगे उतना टेस्टी और मज़ेदार। ये देखिए हमारे इतने सब फिंगर जो हैं वो तैयार हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और एक अंडे में, एक अंडे के बैटर में तैयार हो गए हैं। और जो ड्राई बैटर बचेगा उसको आप फेंकिएगा नहीं, उसमें आप पकौड़े वगैरह तल के उसमें जो है वो क्रिस्पी बना सकती हैं पकौड़ों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको आप चुप पे तेल में डाल दीजिए, और जब तेल में डालिएगा तो इसको आप 30 से 40 सेकंड के लिए भूल जाइएगा, इसको टच ना कीजिएगा। देखिए कितने बेहतरीन फ्राई हो रहे हैं ये। इसी तरह से हम जितने आराम से आते हैं उतने इसके अंदर हम फिंगर डाल देंगे। देखिए हमने इसको जो है हाँ मीडियम लो पे फ्राई कर लिया था। और निकालते वक्त आप एक काम करिए कि एक मिनट और 30-40 सेकंड पहले फ्लेम का जो है वो फ्लेम फुल कर दीजिए ताकि इसके अंदर तेल ना रह जाए। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितना क्रिस्पी हुआ है माशाल्लाह। इस तरह से आप इसको निकाल कर पेपर टॉवल पे निकाल लीजिए। इसी तरह से हम अपने सारे फिंगर्स को निकाल लेते हैं। देखिए ये एक बैच हमारा रेडी हो गया। अब हम दूसरा बैच जो है वो डालने जा रहे हैं। ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी जो है वो फ्राई हो गया है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। अब आप देखें पांच अंडे से कितने ज़्यादा से एक फिंगर जो है वो हमारे तैयार हो गए हैं, क्रिस्पी और क्रंची। और रमज़ान का महीना चल रहा है तो इसमें कोशिश ये क्या करें कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लोगों से दुआएं लें, और जब अफ्तारी बनाएं तो अपने पड़ोसियों का भी ख़याल रखें। और अल्लाह ताला जो है जब आप पड़ोसियों का ख़याल रखेंगे तो अल्लाह तबारक ताला हमारा और आपका ख़याल रखेंगे। और इसमें जितनी से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वो अल्लाह तबारक ताला से तौबा करें, दुआएं करें, और जितना अच्छा से अच्छा हो सके उतना नेक काम करें। ये देखिए हमारे क्रंची एक फ़िंगर जो है बनकर तैयार हो गए हैं, और जो कि जिन्होंने इंट्रो दिया था उनको ये बहुत पसंद है, तो इस वजह से इसको जो है आप ग्रीन चटनी और केचप के साथ सर्व कीजिए। और जब पसंद आए तो आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए व्यूवर्स हैं वो सब्सक्राइब करें। और रमज़ान का महीना चल रहा है तो इसलिए इसमें जितनी नेकी हो सके उतनी नेकी कमाएं और लोगों के लिए दुआ करें और पड़ोसियों का ख्याल रखें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की अल्लाह हाफिज़।